नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पे। आज की इस video में हम बात करेंगे mukhyamantri kanya sumangala yojana के बारे में और इस योजना को हम समझने की कोशिश करेंगे कि जो छह श्रेणी में बांटा गया है, इस योजना का हम लाभ यानी सही तरीके से किस तरह से इसकी बेनिफिट ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इसको अच्छी तरह से समझना चाहिए कि कैसे हम इस योजना का सही ढंग से इसकी बेनिफिट ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी श्रेणी को समझने की कोशिश करेंगे, फिर हम आवेदन करने की मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे आवेदन करना है। तो सबसे पहले मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि ये जो छह श्रेणी है इसमें आपको कैसे कैसे यानी जो सरकार की तरफ से बताई गई है कि इस तरह से आपको मुहैया यानी दो हज़ार, एक हज़ार, फिर दो हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, किस किस हिसाब से यानी किस किस उम्र के हिसाब से ये आपको पैसे मुहैया दी जाएगी। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी और इसकी पीडीएफ की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। आपको ज़्यादा भी जानकारी चाहिए, मैं कोशिश कर रहा हूं कि इस video तक आपको लास्ट तक जाते जाते आपको पूरी समझ आ जाए। तो सबसे पहले आप इसको पीडीएफ से माध्यम से मैं एक शॉर्ट नोट्स बनाया हुआ हूँ, तो उस नोट्स को चलिए पहले हम जानने की कोशिश करते हैं कि इस नोट्स में क्या कहा गया है। तो यहाँ पे देखिए, कन्या सुमंगला योजना छः श्रेणी में जो लागू की गई है, तो सबसे पहला पॉइंट है हमारे पास कि श्रेणी नवजात बालिका जिनका जन्म एक चार दो हज़ार उन्नीस या उसके पश्चात हुआ हो, दो हज़ार रुपये का धनराशि का लाभान्वित किया जाएगा। तो ये इसके कहने का मतलब ये है कि अगर ये साल भर की बच्ची है यानी जन्म लेती है तो उस समय उसे दो हज़ार रुपये की धनराशि मुहैया कराई जाती है। और यहाँ पे आप सेकेंड पॉइंट देख सकते हैं कि यह बालिका सम्मिलित होंगे जिनका एक वर्ष के भीतर संपूर्ण टीकाकरण हो चुका हो तथा जिनका जन्म एक चार दो हज़ार अठारह पर, यानी इसको आप समझने की कोशिश करिए कि जिस बच्ची का दो वर्ष हो चुका है उसको दो हज़ार रुपये यानी सॉरी एक हज़ार रुपये की धनराशि से लाभान्वित किया जाएगा वो टीकाकरण के माध्यम से यानी उसकी देखभाल के लिए। और यहाँ पे देखिए तीसरा पॉइंट में ये कहा जाता है कि वो बालिका सम्मिलित होंगे जिन्होंने चाल, चालू शैक्षणिक सत्र के दौरान यानी प्रथम कक्षा में जैसे आपने जैसे ही अपने बच्चे को स्कूली शिक्षा में प्रवेश किया उस समय आपको भी दो हज़ार रुपये की मुहैया कराई जाती है ताकि आप एडमिशन के लिए उस बच्ची को भेज सकें। फिर ये चौथे श्रेणी में ये कहते हैं कि वह बालिका सम्मिलित होंगी जिन्होंने चालू शैक्षणिक सत्र के दौरान छठी कक्षा में यानी पाँचवीं क्लास तक ये आपको दो हज़ार रुपये मुहैया करा रहे हैं। फिर जब वो पाँचवीं कक्षा से पास होकर छठवीं कक्षा में बच्ची जाएगी तो उसे दो हज़ार रुपये की मुहैया धनराशि से लाभान्वित किया जाएगा। और वो जो पाँच जो पांचवा श्रेणी है इसमें ये बताते हैं कि वो बालिकाएं सम्मिलित होंगी जिन्होंने चालू शैक्षणिक सत्र के दौरान नौवीं कक्षा में प्रवेश लिया हो, यानी इनकी आठ तक की छः से लेके आठ तक ये दो हज़ार रुपये दे रहे हैं। फिर उसके बाद से नौ से लेके दस तक इन्हें तीन हज़ार रुपये दी जाती है और उसके बाद से दस तक या आप बारह तक इंटर तक कह सकते हैं। और ये छठवीं श्रेणी में ये कह रहे हैं कि सभी बालिकाएं सम्मिलित होंगे जिन्होंने दसवीं बारहवीं की कक्षा उत्तीर्ण करके, यानी वो यूनिवर्सिटी कॉलेज में जा रही हैं, तो कॉलेज की फीस ये प्रथम वर्ष में पाँच हज़ार की मुहैया धनराशि कराएंगे। तो आप आप समझ चुके होंगे कि छह श्रेणी में क्या-क्या जो सरकार की प्लान है, किस किस हिसाब से पैसा दे रही है, उस इस हिसाब से आपको पैसा मिलेगी। तो अब मैं उम्मीद करता हूं कि अब तक ये आप समझ चुके हुए होंगे। और यहाँ पे हम बात करते हैं मुख्यमंत्री सुमंगला योजना के जो डॉक्यूमेंट आपको लगेंगे, यानी पात्रता, यानी आपको क्या-क्या इसमें डॉक्यूमेंट की ज़रूरी है और किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे पॉइंट है, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ भी सकते हैं। तो लाभार्थी का परिवार उत्तर प्रदेश का निवासी होना चाहिए, ये तो स्वाभाविक है। फिर सेकेंड पॉइंट, लाभार्थी के परिवार की आय तीन लाख से कम होनी चाहिए, वार्षिक आय। और उसके बाद से थर्ड पॉइंट कहता है कि किसी परिवार की अधिकतम दो ही बच्चियों का योजना का लाभ मिले सकेगा। और यहाँ पे देखिए, अब मैं एक महत्वपूर्ण पॉइंट बताने जा रहा हूँ। अगर जुड़वा बच्ची होती हैं दो एक ही साथ और फिर तीसरी आपकी बेटी ही होती है, यानी बच्ची होती है, तो उन तीनों बच्चियों को लाभान्वित किया जाता है इस स्कीम के दौरान। और यहाँ पे देखिए, परिवार में अधिकतम दो बच्चे हों, यहाँ पे अगर जुड़वा बच्चे होते हैं तो यहाँ पे कोई वो बात ही नहीं है कि तीन बच्ची का तब आप लाभ ले सकते हैं। और उसके बाद से देखिए यहाँ पे जो कन्या सुमंगला योजना के लाभ हैं वो कैसे कैसे मिलते हैं। तो देखिए, बेटियों को उज्जवल भविष्य, और यहाँ पे बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का भी स्कीम आ जाता है। और बेटी को आत्मनिर्भर बनाने हेतु आर्थिक मदद की भी सहायता दी जा रही है। फिर भ्रूण हत्या की घटनाओं में कमी, और जैसे जैसे आप देख रहे हैं कि महिलाओं की और कन्या के प्रति कितने हमारी सोसाइटी गंदी हो चुकी है, इस लिहाज से सरकार की एक कदम देखिए कितना सक्सेसफुल होता है। और इसके बाद से हम बात करते हैं कि अगर आप आवेदन करते हैं इसमें तो आपको कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे नम-, पहला नंबर पे आधार कार्ड, आप आधार कार्ड जान ही रहे हैं, हर एक फॉर्म में लग रहा है, यानी एक समझ लीजिए एक आधार हो गया है, आधार नाम ही है इसका तो आधार कार्ड ही है। फिर बालिका की पासपोर्ट साइज फोटो, अभिभावक की फोटो ज्वाइंट, फिर अभिभावक का आधार कार्ड, फिर पांचवा नंबर बैंक पासबुक, और छठवें पे देखिए टीकाकरण कार्ड, ये आपको पूरा अटैच करना होगा। फिर जन्म प्रमाण पत्र, फिर बालिका के स्कूल आईडी कार्ड, फिर एक आपको एफिडेविट सर्टिफिकेट बनवाना रहता है और एक शपथ पत्र दस रुपये के स्टम्प पेपर पे। अब हम यहाँ तक समझ चुके हैं कि हमें कौन-कौन सी श्रेणी समझ चुके हैं, अब हम समझ चुके हैं कि इसकी लाभ क्या है, फिर इसके बाद से हमें दस्तावेज क्या है। आप यहाँ पे मुख्य उद्देश्य इसका समझ सकते हैं। तो इस मुख्य उद्देश्य यही है इसका, महिला सशक्तिकरण यानी फीमेल फोर्टिसाइड्स। और यहाँ पे हम इसके बाद हम समझते हैं कि online आवेदन कैसे कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे online आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले इनकी साइट पे जाना होगा। साइट जो मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन के लिंक में मैं आपको दे दूंगा और यहाँ से आप देखिए जाइएगा तो यहाँ पे आपको सबसे पहले registration करना रहता है। अगर आपने registration नहीं किया हुआ है तो आपको सबसे पहले registration करके फिर आपको लॉगिन आईडी सारी डिटेल मिलती है। आने के बाद आपको यहाँ पे जो शीघ्र संपर्क में जो बॉक्स में दिख रहा है, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आपको दिखा हुआ मिल रहा होगा कि नागरिक सेवा पोर्टल, यहाँ आवेदन करें तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ ऐसा डिस्क्रिप्शन में खुल के आएगा। ये आप इसको टर्म्स एंड कंडीशन कंडीशन को पढ़ भी सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे आपको नया उपभोक्ता यानी अगर आपने लॉगिन आईडी और इंटर पासवर्ड आपके पास नहीं है, इसका मतलब कि आपको सबसे पहले registration करना होगा, यानी आप न्यू हैं। अगर आपके पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड है तो यहाँ पे साइन अप करके और आपके पास आगे प्रोसेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक अनचेक मिल रहा होगा I agree, उसके बाद से आपको I agree पे करना होगा, फिर यहाँ पे कंटिन्यू करना होगा यानी जारी रखें। तो कंटिन्यू जारी रखेंगे तो आपके पास कुछ ऐसा फॉर्म खुल के आएगा और यहाँ पे इस फॉर्म को भरना होगा। तब आपको एक आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड दे दी जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ पे पूछ रहा है बालिका के साथ आवेदक का संबंध, यानी आप पिता हैं या मदर हैं या फिर कोई गार्जियन है या किस प्रकार के गार्जियन है, वो आपको ऑप्शन में मिल जाता है गार्डन के तौर पे। फिर यहाँ पे आवेदक का मोबाइल नंबर फिल कर देना होगा, यहाँ पे आवेदक का नाम और यहाँ पे जो मिडिल नेम और लास्ट नेम होता है ये सारी चीज़ फिल करनी होगी। और यहाँ पे उस बालिका का यानी पिता या हस्बैंड का नाम, सॉरी पिता और यानी यहाँ पे दोनों ऑप्शन दिया हुआ है, फादर और हस्बैंड, जो भी इसमें आपको उचित लगे वो आप भर सकते हैं। और यहाँ पे उसके total number of children in family यानी उस परिवार में कितनी बच्चियाँ हैं टोटल वो आपको बताना है। और यहाँ पे अप्लीकेंट टाइप आवेदक का प्रकार कैसा है, यानी यहाँ पे आप देख सकते हैं रूरल या अर्बन यानी गांव ग्रामीण क्षेत्र या शहरी क्षेत्र। और यहाँ पे आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं और यहाँ पे आपको एक पासवर्ड बनाना होगा और जो कि आठ डिजिट का ही होना चाहिए और यानी स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होना चाहिए। और इसके बाद से यहाँ पे एक आपको कंफर्म पासवर्ड, आप जो यहाँ पे आपने पासवर्ड बनाया है वो कंफर्म करना होगा। फिर आपकी एनुअल इनकम यहाँ पे देखिए चेक या अनचेक का ऑप्शन आ रहा है, ये तीन लाख से कम होना चाहिए। और इसके बाद से आपको इंटर यहाँ पे कैप्चा फिल करना होगा, फिर सेंड एस एम एस से ओ टी पी पे क्लिक करना होगा तो आपके पास एक ओ टी पी के लिए नंबर आएगा और उसके बाद से आपको आगे की प्रोसेस करनी होगी। और एक फॉर्म खुल के आ जाएगा, आपको लॉगिन आईडी मिलेगी, उसके बाद से फॉर्म खुल के आएगा, उसके बाद से आपको डिटेल में फिल कर देना होगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ तक कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और ये नॉलेजफुल भी लगा हो। और ऐसे ही योजना के बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं स्कीम्स एंड लॉ पे, और यहाँ पे आपको हर एक योजना के बारे में आपको जानकारी मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं हम अगले video में। तब तक के लिए बाय बाय एंड आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।